हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को L&T Ltd और Gail India के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये सारे के सारे अनाउंसमेंट्स एकदम लेटेस्ट हैं। पहले शेयर की अगर हम बात करें, कंपनी का नाम है पल्स इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पाँच परसेंट के अपर सर्किट पे लॉक था और वन हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो पल्स इलेक्ट्रॉनिक्स ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। आपका जो एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, या फिर आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। अब इस Bonus को देने की एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट अभी तो फिलहाल अपकमिंग में है because ये एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है, बट बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट करूंगा, तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है पीसी कॉस्मा सोप लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एक परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता देखने को मिला और five hundred and seventy seven rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो पीसी कॉस्मा सोप ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है और एक नहीं दो दो डिविडेंड अनाउंस करे गए हैं। एक है, अ, वन टाइम इंटरम डिविडेंड और एक है स्पेशल डिविडेंड। थ्री रुपीज और टू रुपीज का डिविडेंड अनाउंस कराए, टोटल में फाइव रुपीज का डिविडेंड बन जाता है। आपको आपके हर एक शेयर पे पांच रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू की अगर हम बात करें, देखिए काफी अच्छा डिविडेंड अनाउंस करा गया है और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर यानी कि बीस सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जीवीपी इन्फोटेक लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट फोर परसेंट के एक छोटे से एकदम माइनर करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ और ट्वेल्व पॉइंट थ्री नाइन रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अब आप लोग कंपनी का शेयर प्राइस देख करके ही समझ गए होंगे कि ये एक पेनी स्टॉक है। अगर हम इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो जीवीपी इन्फोटेक लिमिटेड ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे दस पैसे यानी कि टेन पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर यानी कि बीस सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जीएमडीसी यानी कि गुजरात मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग हमें एक डेढ़ परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और थ्री हंड्रेड सिक्सटी नाइन रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो गुजरात मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 9.55 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे नौ रुपये पचपन पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली डिविडेंड वैल्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसको देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की रखी गई है, यानी कि ट्वेंटी ऑफ सितंबर की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है आंध्रा पेपर लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 0.9% के एक छोटे से एकदम माइनर करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ और 567 रुपीस का जो है कंपनी के शेयर का क्लोजिंग प्राइस था। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो आंध्रा पेपर ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपका हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट रिकॉर्ड डेट है वो इलेवेंथ ऑफ सितंबर यानी कि 11 सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Gail India limited. Gail India का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे दो से ढाई परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला और 223 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब Gail India की तरफ से एक पॉजिटिव और एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे काफ़ी बड़े-बड़े एनालिस्ट या ब्रोकरेज फर्म्स जो हैं, जिन जिन्होंने भी Gail India की शेयर पे बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है, उन सभी का एक एआई जनरेटेड मीडियन टारगेट निकल करके आया है। बेसिकली अलग-अलग ब्रोकरेज फर्म्स हैं तो सबके टारगेट्स अलग-अलग होंगे, बट एआई के थ्रू एक मीडियन टारगेट प्राइस निकल करके आ जाता है। तो वो जो टारगेट है टू थर्टी सेवन रुपीज़ का मिनिमम बनता है, यानी कि करंट मार्केट प्राइस 223 रुपीस से लेके 237 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे बड़े-बड़े ब्रोकरेज फर्म्स एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं Gail India के शेयर के ऊपर में। लगभग पाँच से छह परसेंट का आपका ये टारगेट बन जाता है। अगर हम Gail India की एज अ कंपनी बात करें, देखिए फंडामेंटली फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है, ऊपर से पीएसयू यूनिट होने के चलते गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर्स का जो ट्रस्ट है वो भी कंपनी के ऊपर में भरपूर मौजूद है। वहीं अगर हम टारगेट की बात करें, पाँच छः परसेंट का टारगेट है, ज़्यादा लंबे टाइम तक आपको वेट करना नहीं पड़ेगा, शॉर्ट टर्म का टारगेट है, आने वाले कुछ ही हफ्तों के अंदर में ये टारगेट आपको काफ़ी इजीली अचीव होता देखने को मिल सकता है। और अगर Gail India के अगर हम फ्यूचर की भी बात करें, लॉन्ग टर्म में कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकती है। और अभी करंटली अगर आप देखेंगे जहां पे majority of the PSU stocks एक ओवर वैल्यूएशन कैटेगरी में आ चुके हैं, यानी कि अपनी फेयर वैल्यूएशन के ऊपर एक काफ़ी अच्छा प्रीमियम एंजॉय कर रहे हैं। वहीं Gail India एक ऐसी कंपनी है जो कि कहीं ना कहीं अभी अपने फेयर वैल्यूएशन के भी थोड़ा बहुत नीचे ही देखने को मिलती है। तो कहीं ना कहीं पाँच छः परसेंट का तो एक मिनिमम टारगेट आपका बन ही जाता है, बाकी मिड टर्म से लॉन्ग टर्म में आपके और भी बड़े टारगेट्स यहाँ से बन सकते हैं। तो डेफिनेटली Gail India के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा और कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र जो है डेफिनेटली बना करके रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है L&T Ltd, यानी कि लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे एक से डेढ़ परसेंट की करेक्शन करता देखने को मिला और 3572 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी की तरफ से आ रही एक बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट को मैं कवर करूं तो बेसिकली यहाँ पे ईटी नाउ करके एक काफ़ी जाना माना बिजनेस एनालिस्ट है और ईटी नाउ की जो टीम है इसके अंदर काफ़ी जाने माने टेक्निकल एनालिस्ट और रिसर्च एनालिस्ट मौजूद हैं। अब ईटी नाउ ने जो है L&T के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर कराए और जो टारगेट प्राइस दिया है 4300 रुपीस का दिया है। यहाँ पे राइटिंग एरर की वजह से 6300 आपको दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में जो टारगेट दिया है वो 4300 रुपीस का दिया है। तो लगभग 3572 रुपीस से लेके 4300 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे ईटी नाउ एक्सपेक्ट करके चल रहा है L&T Ltd के शेयर के ऊपर में। L&T की अगर एज अ कंपनी हम बात करें, नो डाउट फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, इंडिया की one of the top most companies में से एक है और इंडिया की one of the top most trusted groups की कंपनीज में से एक है। तो एज सच कंपनी या उसके शेयर के अंदर में कोई प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिलता। वैल्यूएशन भी अभी एक फेयर वैल्यूएशन है और कहीं ना कहीं ये जो चार हज़ार तीन सौ रुपये का टारगेट है आपका मिड टर्म का टारगेट रहने वाला है। काफ़ी ईजिली काफ़ी स्मूथली आपको मिड टर्म तक ये टारगेट अचीव होता देखने को मिलेगा। मैं तो कहूंगा डेफिनेटली आपको L&T के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लेना चाहिए और कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखनी चाहिए और कंपनी की तरफ से जो भी रेगुलर अपडेट्स आती हैं उन सभी को फॉलो अप करना चाहिए। अब L&T तो काफ़ी अच्छी कंपनी है, डेफिनेटली आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करिएगा। बाकी L&T Ltd हो गया या Gail India हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus, स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.